नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहले आप लोग इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके के अपडेट्स मिलती रहें। और जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहली सूचना है कि 20 अप्रैल से खुलेंगे सरकारी कार्यालय। ये देखिए यहाँ पर लिखा है, समूह गा समूह घा के कर्मचारियों का बनेगा रोस्टर। लॉकडाउन के कारण बंद चल रहे सरकारी कार्यालय 20 अप्रैल से खुल जाएंगे। सरकारी कार्यालयों में किस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखी जाए और कामकाज पर असर भी न पड़े, इसके लिए मुख्य सचिव राजेंद्र तिवारी ने दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। निर्देशों के मुताबिक सभी विभागों के विभागाध्यक्ष और समूह का और खा के सभी अधिकारी कार्यालय आएंगे। वहीं समूह गा और घा के कर्मचारियों के लिए रोस्टर तैयार किया जाएगा। इन समूहों के 33% कर्मचारियों की उपस्थिति अनिवार्य होगी। मुख्य सचिव की तरफ से जारी आदेश में सुझाव दिया गया है कि विभागाध्यक्ष समूह गा और घा के कर्मचारियों का रोस्टर बनाएंगे। तो कुल मिलाकर के जितने भी सरकारी आयोग हैं, सरकारी दफ्तर हैं, सब खुल जाएंगे और अपना काम भी शुरू कर देंगे। चूँकि बात हो रही है सरकारी कार्यालयों की, तो आपके जो परीक्षा आयोग हैं, चाहे वो लोक सेवा आयोग हो या यूपी ट्रिपल एस सी हो या माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो, सभी बोर्ड खुलेंगे। 21 तारीख से सभी बोर्ड खुल रहे हैं। इसके बारे में मैंने कल एक वीडियो बनाया था और आप लोगों से बताया था कि परीक्षाएं भले ही अभी ना हो, लेकिन परिणाम इत्यादि पर काम शुरू हो जाएगा और जो पेंडिंग परिणाम है वो जल्द जारी हो सकते हैं। इसके बाद में एक और सूचना है कि यूपी ट्रिपल एस सी की एक परीक्षा हुई थी वीडियो, जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था, अंतिम परिणाम जारी हो चुका है लगभग 8-9 महीने पहले। विद्यार्थी इसके लिए परेशान है। इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था 26 तारीख से, लेकिन बाद में कोरोना की वजह से लॉकडाउन कर दिया गया और स्थगित कर दिया गया। विद्यार्थियों की अब मांग है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है उसको अब ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाए। इसके लिए विद्यार्थी लगातार ट्विटर अभियान जारी किए हैं और जो विद्यार्थी चाहते हैं कि वीडियो का डीवी है वो जल्द से जल्द हो, इसके लिए उसके लिए वो भी ट्विटर अभियान में भाग ले सकते हैं। ये देखिए, ये विद्यार्थी हैं, ये उत्तर प्रदेश के सीएम को ट्वीट कर रहे हैं, लिखे हैं कि महोदय कृपया यूपी ट्रिपल एस सी की गतिमान भर्तियां जिनका अंतिम रिजल्ट आ चुका है और उन्हें पूर्ण करने हेतु यूपी ट्रिपल एस सी को आदेशित करें। वीडियो 2018 की भर्ती का अंतिम परिणाम अगस्त 2019 में आया था और उसके बाद से पूरी भर्ती प्रक्रिया ठप है, जिसका कि ऑनलाइन दस्तावेज सत्यापन करवा करके अतिशीघ्र पूरी करवाने का कष्ट करें। आप चाहें तो इसी ट्वीट को रिट्वीट कर सकते हैं या अपना अलग से ट्वीट कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और जो उच्च अधिकारी हैं उनको टैग कर सकते हैं। इसी तरीके का एक दूसरा ट्वीट है, देखिए ये कोई शिवेंद्र श्रीवास्तव जी हैं, उन्होंने मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री के ऑफिस इत्यादि में ये टैग किया है और लिखा है कि सर यूपी ट्रिपल एस आयोग को भी ऑनलाइन कार्य शुरू करने का निर्देश जारी किया जाए और जल्द से जल्द वीडियो 2018 का ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा के जल्द से जल्द नियुक्ति कार्य पूरा कराने की तरफ एक कदम उठाया जाए। तो अभी आप लोगों ने सुना होगा कि कोटा से बहुत सारे विद्यार्थियों को उत्तर प्रदेश में बुलाया गया है और उसके लिए बसें भेजी गई हैं। वास्तव में मामला ये था कि विद्यार्थियों ने एक अभियान चलाया था सोशल मीडिया में, फेसबुक में, ट्विटर इत्यादि में। प्रशासन को ये बात मालूम हुई और उसको संज्ञान में लिया और उन विद्यार्थियों को बुलाया गया। इसलिए आप लोग भी ट्विटर से ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कर सकते हैं, केवल वीडियो डीवी के लिए ही नहीं, बहुत सारे जो परिणाम लंबित हैं उसके लिए भी, चाहे वो आ, लोअर 2019 का परिणाम हो, जूनियर असिस्टेंट का परिणाम हो, मंडी समिति का परिणाम हो, जितने भी एजी इत्यादि का जितने भी लंबित परिणाम है, इसके बारे में पूरी एक लिस्ट बना करके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और जो उच्च अधिकारी हैं उत्तर प्रदेश के, सभी को टैग करिए और एक अभियान चलाइए। अगर आप लोग कहेंगे तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और यूपी ट्रिपल एस सी को कम से कम जो पेंडिंग परिणाम है वो तो जारी करना ही चाहिए। अगली सूचना है विश्वविद्यालय की परीक्षा की और यूपी बोर्ड के परिणाम की। लिखा मूल्यांकन केंद्रों की संख्या बढ़े। दिनेश शर्मा उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं। इन्होंने कहा कि लॉकडाउन समाप्त होने के बाद में लगभग तीन सप्ताह के अंदर जो भी विश्वविद्यालय हैं उनकी परीक्षाएं करवा ली जाएं और यूपी बोर्ड का जो परिणाम है वो भी बहुत जल्द जारी होगा, उसकी जो मूल्यांकन है उसकी भी कार्रवाई शुरू हो रही है। यहाँ पर लिखा है उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने लॉकडाउन खत्म होते ही पंद्रह दिनों में विश्वविद्यालय व डिग्री कॉलेज के स्नातक व परास्नातक कोर्सेज के विद्यार्थियों की छुट्टी परीक्षाएं छूटी परीक्षाएं कराने के निर्देश दिए हैं और उन्होंने कहा कि कई विश्वविद्यालय यदि इससे पहले भी परीक्षाएं शुरू कराना चाहता है तो करा सकता है। योजना भवन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से डॉक्टर शर्मा ने शुक्रवार को राज्य विश्वविद्यालयों के उच्च कुलपतियों और उच्च शिक्षा विभाग के अधिकारियों से लॉकडाउन हटने के बाद परीक्षा की तैयारियों व ऑनलाइन पढ़ाई की स्थिति पर चर्चा की। उन्होंने कहा कि बड़ी मुश्किल से सत्र नियमित हुआ है, इसे पटरी पर लाना है। और यहाँ पर उन्होंने एक और सूचना दी है कि डॉक्टर आप देख सकते हैं कि डॉक्टर शर्मा ने बताया कि यूपी बोर्ड की परीक्षा की कापियों का मूल्यांकन कराने जा रहे हैं। जून में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का परिणाम आ जाएगा। जुलाई में स्नातक के दाखिले की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अगली सूचना है पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए आवेदन 11 मई तक। पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन अब 11 मई तक किए जा सकेंगे। संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद ने लॉकडाउन की वजह से आवेदन की अंतिम तारीख बढ़ा दी है। अब भी तक जो विद्यार्थी आवेदन न कर पाए हो तो वो 11 मई तक आवेदन कर सकते हैं। पहले अंतिम तारीख 20 अप्रैल रखी गई थी और अब 11 तारीख कर दी गई है। प्रवेश परीक्षा की जो तारीख थी वही बदल दी गई है। अब आप 14 और 15 जून को ये परीक्षा कराई जा सकती है। ये प्रायोजित तारीख है और ये तभी हो सकेगा जब स्थितियाँ सामान्य होंगी। हालाँकि इसकी जो तारीख है ये कई बार बदली जा चुकी है। वहीं पर एक और सूचना है, मेरठ विश्व मेरठ मेरठ विश्वविद्यालय की लिखा लॉकडाउन समाप्त होते ही होंगी विश्वविद्यालय की परीक्षाएँ। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और उससे जुड़े कॉलेजों के छात्र छात्राएँ अपनी ऑनलाइन पढ़ाई जारी रखें, उनकी परीक्षा कराई जाएगी। बगैर परीक्षा हुए किसी भी कक्षा में छात्रों को पदोन्नति जैसी सुविधा नहीं मिलने वाली है। छात्रों के भविष्य के लिए विश्वविद्यालय की परीक्षा जरूरी है। शुक्रवार को शिक्षा मंत्री दिनेश शर्मा ने प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में स्पष्ट किया कि कुलपति अपने स्तर पर परीक्षा का निर्णय, तो जितने भी विश्वविद्यालय, केवल इलाहाबाद विश्वविद्यालय और चौधरी चरण सिंह मेरठ विश्वविद्यालय की बात नहीं है, लॉकडाउन के समाप्त होने के लगभग पंद्रह दिन के अंदर अंदर सभी विश्वविद्यालयों में परीक्षा कराने की योजना है। इसके बाद में बात कर लेते हैं एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में विद्यार्थियों के अलग अलग संगठन है और अलग अलग मांगे हैं। कुछ विद्यार्थियों की मांग है कि इसका जो परिणाम है वो जल्द से जल्द जारी किया जाए और कुछ विद्यार्थियों की मांग है कि इस भर्ती में भ्रष्टाचार हुआ था और इसके खिलाफ ठोस कार्रवाई की जाए और जल्दी कार्रवाई की जाए। एलटी ग्रेड के संबंध में विद्यार्थियों ने मुख्यमंत्री को एक पत्र लिखा है। अनिल सिंह है अध्यक्ष युवा मंच के, लिखा है कि आपका ध्यान आकर्षित कराना चाहता हूँ कि लोक सेवा आयोग द्वारा एल टी जीआईसी की लिखित परीक्षा कराई गई थी, जिसमें पूर्व परीक्षा नियंत्रक अंजू लता कटियार, प्रिंटिंग प्रेस के मालिक कौशिक कुमार कर द्वारा पेपर की कालाबाजारी की गई थी, जिसकी पुष्टि एसटीएफ द्वारा की जा चुकी है। हालाँकि चार्जशीट अभी दाखिल नहीं हुई है, जिस वजह से पेपर लीक मामले पर जेल भी जाना पड़ा। लगभग परीक्षा हुए एक वर्ष से अधिक हो चुके हैं। भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने वाली गैंग की जमानत याचिका खारिज कर दी गई, लेकिन लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष प्रभात कुमार जी और सचिव जगदीश ने इस पर गंभीरता से विचार न करते हुए अभी तक कोई कठोर कार्रवाई नहीं की है। सूत्रों की माने तो ये पूरा इन्होंने एक पत्र लिखा है और इन्होंने कहा कि इस परीक्षा में जो लोग सम्मिलित हुए उनके खिलाफ ठोस कार्रवाई की जाए और इस भर्ती में भ्रष्टाचार हुआ था, ये इनका एक बड़ा आरोप है। हालाँकि अब लोक सेवा आयोग को भी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में जल्द से जल्द निर्णय लेना चाहिए और अपने स्तर से कोशिश करना चाहिए और अगर भ्रष्टाचार हुआ है तो इस भर्ती को रद्द करके पुनः परीक्षा कराया जाए और, और अगर भ्रष्टाचार नहीं हुआ है, पेपर वायरल नहीं हुआ है तो इसका परिणाम जल्द से जल्द जारी करना चाहिए और जिन विषयों के परिणाम जारी हो चुके हैं उनकी जल्द से जल्द नियुक्ति भी करवाया जाए। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए विद्यार्थी कई बार धरना प्रदर्शन कर चुके हैं, कई बार आंदोलन कर चुके हैं, चाहे बनारस में हो चाहे प्रयागराज में हो। लॉकडाउन समाप्त होते ही विद्यार्थियों की फिर से योजना है और फिर से एक बड़ा आंदोलन और बड़ा धरना प्रदर्शन होगा। अंत में बात कर लेते हैं थोड़ा सा कोरोना की। कोरोना में भारत के जो संक्रमित लोगों की संख्या वो हो गई है तेरह हज़ार आठ सौ पैंतीस और उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो लगभग साढ़े आठ सौ लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। कुल मिलाकर के स्थिति संतोषजनक है। जिस हिसाब से विश्व में रफ्तार बढ़ी है उससे तो भारत, उससे तुलना में भारत की स्थिति काफ़ी अच्छी है। विशेषज्ञों का कहना है कि अगर लॉकडाउन समाप्त भी कर दिया गया तो कम से कम छः महीने या दो साल तक सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा, नहीं तो कोरोना वापस भी आ सकता है। पिछले लगभग एक सप्ताह से देखा जा रहा है कि भारत में जो कोरोना का के जो संक्रमित मरीज हैं वो एक हज़ार व्यक्ति एवरेज प्रतिदिन बढ़ रहे हैं। और वहीं पर अगर अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में सात लाख से ज़्यादा व्यक्ति कोरोना संक्रमित हो चुके हैं और छत्तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में यहाँ पर तीन हज़ार आठ सौ छप्पन लोगों की मौत हो गई है। तो ये स्थिति है कोरोना की, विश्व की और भारत की। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो वीडियो को लाइक कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।